आज डिस्कस करेंगे Merchant Circle Diagram के बारे में। हम Merchant Circle Diagram को कैसे ड्रा कर सकते हैं और ये किस काम आता है। Merchant Circle Diagram जो है वो फोर्सेस के एनालिसिस के काम आता है जो हमारी कटिंग के दौरान होती हैं। तो इसका फायदा क्या है हमें Merchant Circle Diagram का? इसके थ्रू हम टूल की लाइफ को बढ़ा सकते हैं, अपनी प्रोडक्शन की एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं, अगर हम सारी फोर्सेस का पता लगा लें कि कौन-कौन सी फोर्स क्या काम कर रही है कटिंग में। तो आज हम मर्चेंट सर्कल को ड्रा करेंगे और उसकी फोर्सेस देखेंगे कौन-कौन सी क्या काम करती है। तो इसको हम मेनली तीन फोर्सेस के लिए ड्रा करते हैं। तो वो तीन फोर्सेस कौन-कौन सी हैं? एक तो है एफ एस, जिसको हम बोलते हैं शियर फोर्स, शियर फोर्स। दूसरी है हमारी एफ, जिसको हम बोलेंगे friction force, friction force. Third है हमारी एफ सी, वो होती है हमारी कटिंग फोर्स, इसको हम बोलते हैं कटिंग फोर्स। तो इन तीन फोर्सेस के लिए हम ड्रा करेंगे Merchant Circle Diagram. तो देखते हैं ये फोर्सेस क्या-क्या काम करती हैं और कहां-कहां पे लगती हैं जब कटिंग होती है। तो हम इसका एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई वर्क पीस है, ये हमारे पास कोई वर्क पीस है और इसके अंदर से चिप का रिमूवल हो रहा है, मीन्स मटेरियल रिमूव हो रहा है। तो मान लीजिए ये थिकनेस है जो रिमूव हो रही है टी, ये है चिप जो हमारा चिप रिमूवल हो रहा है। ये कंटिन्यूअस टाइप ऑफ चिप है और यहाँ पे हमारा जो है सिंगल पॉइंट कटिंग टूल इसकी कटिंग कर रहा है। ये है टूल जो इसको कट कर रहा है इस वर्क पीस को, ये वर्क पीस है। तो क्या होगा, कौन-कौन सी फोर्सेस कहां-कहां पे एक्ट करेंगी? तो ये चिप सबसे पहले शियर कहां से होगा? शियरिंग प्लेन से। ये, ये जो प्लेन है ये शियरिंग प्लेन है, तो यहां से शियर होगा। और जो इसकी वेलोसिटी है शियर की, चिप की किस तरफ होगी? इस तरफ, इसको हम वी एस बोल देते हैं। जो चिप की वेलोसिटी है शियरिंग की इस तरफ होगी। तो इस तरफ इसको रजिस्ट करने के लिए एक शियरिंग फोर्स लगेगी, वो है हमारी एफ एस। ये है इस डायरेक्शन में, वी एस इस डायरेक्शन में है तो ये इसको रजिस्ट करेगी, मेटल रजिस्टिंग फोर्स है ये, शियरिंग फोर्स भी आप इसको बोल सकते हो, शियर फोर्स। तो इस डायरेक्शन में एक्ट करेगी।
तो ये तो होगी इस डायरेक्शन में जो शियरिंग फोर्स है। दूसरी, अगर ये चिप ऊपर की तरफ फ्लो कर रहा है, वी एफ हम इसको लिख देते हैं, जो वेलोसिटी फ्लो है, इस टूल के ऊपर से फ्लो कर रहा है, तो ये टूल का जो फेस है इसको फ्रिक्शन प्रोवाइड करेगा इस चिप की फ्लो को, तो वो किस डायरेक्शन में होगा? अगर वी एफ ऊपर की तरफ है तो फ्रिक्शन फोर्स हमारी नीचे की तरफ होगी, यह है एफ, ये इसके अपोजिट होगा, तो यह है दूसरी फोर्स एफ। अब तीसरी फोर्स, ये टूल है जो ये पॉइंट कटिंग कर रहा है, तो ये है फोर्स हमारी एफ सी, कटिंग फोर्स, तो ये इस डायरेक्शन में होगी। तो तीनों फोर्सेस की डायरेक्शन है, ये शियर फोर्स की, ये फ्रिक्शन फोर्स की और ये कटिंग फोर्स की, ये डायरेक्शन है हमारी। तो अब हम इसको कंबाइन करके तीनों फोर्सेस को एक डायग्राम ड्रा करते हैं जिसको Merchant Circle diagram बोलते हैं। तो देखिए, जब शियर फोर्स इस तरफ एक्ट कर रही है तो इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे एक नॉर्मल फोर्स लगेगी इस जो शियर प्लेन है, ताकि जो हमारी ये पूरी प्रोसेस है ये बैलेंस रहे। तो यहाँ पे हम इसको बोल देते हैं एफ एन, जो नॉर्मल फोर्स लगेगी इस शियर प्लेन पे तो वो है एफ एन, इस डायरेक्शन में वो उसको सपोर्ट करेगी। इसका रिजल्टेंट क्या आएगा, ये, ये है आर, रिजल्टेंट आर. तो हमें तीन ट्रायंगल बनानी है तीनों फोर्सेस के लिए, तो एफ एस के लिए तो ये बन गई, ठीक है। अब ये जो फ्रिक्शन फोर्स है हम इसको नीचे बनाएंगे, इसको कंबाइन करेंगे, तो फ्रिक्शन फोर्स नीचे की तरफ है और यहाँ पे एक फोर्स लगेगी एन, जो नॉर्मल फोर्स होगी जो इस टूल के फेस को सपोर्ट करेगी जब चिप इससे फ्लो करेगा। तो एफ हमारी ये है इस डायरेक्शन में, ये तो है एफ फ्रिक्शन फोर्स, नॉर्मल ये है तो नॉर्मल हमारी ये आ गई एन, इसको हम एन से डिनोट करेंगे। रिजल्टेंट इनका सेम रहेगा लेकिन इक्वल और अपोजिट होगा। जो इसका रिजल्टेंट होगा, मान लीजिए ये आर डैश है और ये आर है, तो आर डैश इस तरफ होगा, means R equal to minus R dash होगा, इक्वल एंड अपोजिट, क्योंकि हमें क्या चाहिए इक्विलिब्रियम प्रोसेस के अंदर, तो R equal to minus R dash होता है। तो हमने दोनों ही का रिजल्टेंट ये ले लिया, ये दोनों इक्वल अपोजिट होंगे, R equal to minus R dash, ठीक है। तो हमने इसकी फ्रिक्शन की भी ये ट्रायंगल ड्रा कर ली। अब कटिंग फोर्स की, अब कटिंग फोर्स का जो नॉर्मल है वो इसको सपोर्ट करेगा इस नोज को, क्योंकि ये कटिंग कर रही है, आगे चल रही है, तो ये है एफ सी, इसका नॉर्मल बिल्कुल हम सीधा गिराएंगे। ये है हमारा एफ टी, इसको हम एफ टी बोलते हैं। एफ टी क्या होती है? फीड फोर्स भी बोल सकते हैं इसको। जब इसको हम फीड करेंगे उसको सपोर्ट करेगी इसकी नोज को ये, या फिर इसको थ्रस्ट फोर्स भी हम बोल सकते हैं, जो इस नोज को वो सपोर्ट करेगी। तो इसका भी रिजल्टेंट ये आएगा। तो ये रिजल्टेंट इन सब के लिए काम करेगा। अब अगर हम इस आर को डायमीटर मान के एक सर्कल ड्रा करें जो इन सारी फोर्सेस को कंबाइन कर दे, इस तरह का सर्कल ड्रा करें जिन सारी फोर्सेस को कंबाइन करें, इसको बोलते हैं merchant circle. Merchant circle. तो इस तरह से हम Merchant circle को ड्रा कर सकते हैं। अब इसके अंदर कुछ एंगल्स होते हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। ये आपकी समझ आ गया। अब इसके अंदर कुछ एंगल्स हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसकी, इसके लिए हम दूसरा डायग्राम ड्रा करते हैं। ये वर्क पीस है और ये चिप है जो हमारा जनरेट होगा कटिंग के दौरान, और ये हमारा टूल है जो कटिंग करेगा। अब ये अगर हम पूरा परपेंडिकुलर लें और जो ये एंगल है जो इस टूल फेस का है, इसको हम बोलते हैं अल्फा एंगल। अल्फा होता है हमारा रैक एंगल। रैक एंगल क्या काम करता है? रैक एंगल जब हम इसको प्रोवाइड करते हैं तो चिप को फ्लो करवाने का काम करता है, और उससे जो इसकी नोज है वो भी शार्प होती चली जाती है अगर ये पॉजिटिव है। लेकिन अगर ये नेगेटिव है तो हमारा टूल स्ट्रोंगर होता चला जाता है, लेकिन जो इसकी टिप है वो थोड़ी मोटी हो जाएगी। अगर पॉजिटिव है तो ये पतली हो रहेगी टिप, और नेगेटिव है तो थोड़ी मोटी हो जाएगी, स्ट्रोंग हो जाएगा नेगेटिव रैक एंगल में। तो इसलिए हम ये रैक एंगल प्रोवाइड करते हैं अल्फा। अब जो ये एंगल है शियर, जो एंगल है वो कहाँ पे था हमारा, ये क्या है शियर प्लेन, ये हमारा शियर प्लेन होता है जहाँ से चिप हमारा शियर करता है। तो जो शियर, इसका जो एंगल होगा इसके बीच में जो जितनी थिकनेस हम रिमूव कर रहे हैं, और ये शियर प्लेन है जो इसका, इसको हम बोलते हैं फाई, जो शियर एंगल है। इसी तरह से जो हमारा एक थर्ड एंगल होता है टाउ, वो होता है एंगल ऑफ फ्रिक्शन, वो हमारा बनता है यहाँ पे एफ और एन के बीच में यहाँ टाउ, तो यहाँ पे ये होता है टाउ। तो इस तरह से कुछ एंगल्स होते हैं इसके अंदर जो हमें याद रखने हैं, और काफी सारे एंगल भी हम इसके फाइंड आउट कर सकते हैं हर एक ट्रायंगल में। तो यह है merchant circle. Thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल लर्न एंड ग्रो पे मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.